जालोन के भाजपा सांसद भानू प्रताब वर्मा ने एक के बाद एक दो ट्वीट करके जालोन के अधिकारियों की पोल खोल कर रख दी है जिससे हड़कम्प मच गया सांसद ने वुद्वार सुबा आठ बच कर नौ मिनट पर दो ट्वीट मुखे मंत्री योगी आदितिनाथ डिप्टी सीम केश प्रशाद मौरे तता लोक निर्मान विवाक के साथ मुखे सचिव को किये जिसमें उन्होंने शिकायत की थे कि अधिकारी उनकी बात नहीं मान र गटिया इसतर पर किया जा रहा है जिसकी शिकायत भी की गई लेकिन उनकी बात नहीं सुनी जा रही भाजपा सांसद भानू प्रताप वर्मा द्वारा जो ट्वीट किया गया जिसमें मुखे मंत्री योगी आदितिनाथ डिप्टी सीम केश प्रशाद मौरे और मुखे सच प्रशाद मौरे से अपना दर्द बया करते हुए कहा कि प्रदेश में इन अधिकारियों के कारण सरकार की छवी खराब हो रही है जब जन प्रतिनितियों की शिकायत को या अधिकारी संग्यान में नहीं ले रहे तो जनता की समस्या को किस तरह से संग्यान में लिया जाता होगा इस ट्वीट के बाद जनपस से लेकर प्रदेश में हड़कंप मचा हुआ है जब ये उर्खियों में आई तो सांसत के द्वार अपनी ट्वीट को ततकाल डिलीट कर दिया गया जिससे सरकार की छबी खराब ना हो सके लेकिन सांसत ने जो दर्द बया किया है विनिश्चेती उत्तप्रदेश के अधिकारियों की कारेशेली पर सवालिया निशान जरूर खड़ा क अब यहां से काल्पी जा रहे थे तो हमने देखा मरूरा की पास एक पुलिया बर रही थी वहां एक मोटर साइकल वाला तो ब्यक्ति तो नहीं मिला लेकिन मोटर साइकल हमें मिली जो करीब आठ पर उपार तारों में लटकी हुई थी सारी चीजे तो हमें कश्प होगा दे तो इस तो इसमें में मुख्यमंतरी और मुख्यमंतरी को यह अभगत कराया था कि जो गोड़वत्ता वी इंकार हो गारा है उसको लेकर सब्सक्राइब करते हैं और आप लोगों जानते हैं ठीकेदारी प्रथा कैसी होती है और अब दिया के जिए लिए बार बार कहते हैं कि जो भी मौका पड़ते है तो ब्लैंटें। आदकालियों को बताते हैं जब नहीं होते हैं जहांच में करवाते हैं इसके जहांच की जहांच भी होगा